आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, आज का थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। आज हम कोई GST नहीं पढ़ा रहे, आज हम आपको सिर्फ एक कहानी सुना रहे हैं और आज के दिन ये कहानी बहुत महत्वपूर्ण है। ये वो कहानी है जिसे हर व्यक्ति को सुननी चाहिए। ये वो कहानी नहीं है जो औरतें अपने व्रत के दिन सुनती है। ये कहानी लिखी है यशपाल जी ने और इस कहानी का कंक्लूजन इतना अच्छा है, जब आप इस कहानी को पूरी सुनेंगे तो आपको वास्तव में मजा आ जाएगा कि कहानी बड़ी दर्दनाक कहानी है और दर्द से फिर ये खुशी की तरफ कहानी को जाती है। करवा का व्रत, इस कहानी का शीर्षक है करवा का व्रत। इस कहानी के दो मेन किरदार हैं। पहला किरदार है कन्हैया लाल और दूसरा किरदार है लाजो। इन दोनों की शादी हो जाती है। शादी जैसे ही होती है तो कन्हैया लाल जो लाजो का पति है अपने दोस्तों से कुछ बातें करता है, पूछता है, तो उनमें उनका एक दोस्त होता है हेमराज। हेमराज अपने दोस्त को सलाह देता है, जैसे कि कुछ दोस्त देते हैं शादी से पहले सलाह, ऐसे ही हेमराज कन्हैया लाल को यह सलाह देता है कि भैया औरत को सर पर नहीं चढ़ाना चाहिए। ऐसी ऊटपटांग सलाह हेमराज दे देता है कन्हैया लाल को कि हमेशा उसे डांट डपट कर रखना चाहिए। अब इस सलाह की वजह से कन्हैया लाल हेमराज की बहुत बात मानता था, बहुत ज्ञानी समझता था कन्हैया लाल। वो सलाह मान लेता है और सलाह मानने के बाद होता क्या है कन्हैया और लाजो के जीवन में, लाजो जब भी कोई चीज कन्हैया से मांगती तो कन्हैया एक बार को चीज दिला देता, दो बार दिला देता और तीसरी बार मना कर देता। हालांकि उसका मन होता दिलाने का, लेकिन चूंकि सलाह दी थी हेमराज ने, तो कन्हैया लाल उस सलाह को मानते हुए लाजो की दो बात मानता और तीसरी को इग्नोर कर देता। लाजो क्या थी, लाजो का जो परिवार था वो बहुत ही गरीब था, तो लाजो ये सोचती थी कि मैं अपने सारे शौक अपनी ससुराल में जाके पूरे करूंगी, तो वो रूठ जाती थी जब कन्हैया लाल उसकी बात नहीं मानता था, और ये सोचती थी कि कन्हैया लाल मुझे मनाएगा। अब भैया होता क्या था, कन्हैया लाल को तो अपनी ईगो थी, अपने दोस्त की बात मानी हुई थी हेमराज की, उसे तो अपना अधिकार जमाना था, तो वो उसकी बातों को नहीं सुनता, ना ही उसे मनाता और गुस्से में डांट और देता और कई बार तो एक आध चाटा भी लगा देता। अब इससे जो लाजो थी वो बड़ी उदास रहने लग गई। उसे तो लगता था कि ये मुझे मनाएंगे, लेकिन मनाने की बजाय उसे चाटा मिल जाता था, डांट मिल जाती थी, तो वो बड़ी उदास रहने लगी। अब ऐसे ऐसे उसे मानसिक परेशानी भी होने लगी, लेकिन उसने अपना जीवन समझ लिया कि भैया मेरे जो पति है कन्हैया लाल, मेरे पति हैं, जैसा है पर मेरा है, टेढ़ा है पर मेरा है, ये मानते हुए वो सारी उनकी बातें मानने लगी। होता क्या है, अब कन्हैया लाल का जो घमंड था वो और ज्यादा बढ़ने लगा। कई बार तो वो लाजो को बिना बात के ही मार देता।
कुछ बात भी नहीं होती, ज्यादा बड़ी बात भी नहीं होती, मार देता अपना अधिकार जमाने के लिए। अब लाजो जो है निराश होने लग गई। अब एक दिन आता है जो आज का दिन है karva chauth का। karva chauth के दिन से एक दिन पहले लाजो, लाजो को लगता है कि भाई कल, कल karva chauth का व्रत है, ठीक है। वो अपने पति कन्हैया से कहती है कि मेरे भाई ने दो रुपए भेजे हैं करवे के, जाओ आप इसका कुछ सामान ले आना, सरगी का सामान ले आना, और ये जो सरगी का सामान आप जरूर लेकर आ जाना। अब भैया जो कन्हैया लाल था उसे वैसे ही गुस्सा आ रहा होता है, वो कहता है कि भाई देखते हैं ले आएंगे, और उसकी बात को अनसुना कर देता है और सुबह सुबह भी घर में कलेश करके वो चला जाता है। अब शाम को बड़ी उम्मीद से लाजो अपनी सहेलियों से कहती है कि आज मेरे पति जो कन्हैया लाल हैं वो भी सरगी का सामान लेकर आएंगे। लेकिन रात को जब ये कन्हैया लाल आता है, ये कन्हैया लाल खाली हाथ आता है। खाली हाथ क्यों आता है? क्योंकि अपने दोस्तों में उस दिन लंच पार्टी करते हैं और सारे पैसे उनके वहीं खर्च हो जाते हैं। अब जो लाजो का मूड होता है वो हो जाता है खराब कि भैया मेरे लिए तो ये सरगी भी नहीं लेकर आए, मैं कल को karva chauth का व्रत कैसे रखूंगी। अब यहां पर कन्हैया लाल क्या देखता है कि लाजो का मुंह फूला हुआ है, उसे और गुस्सा आता है और उसे वो दो चार सुना देता है। अब लाजो भी मन में बड़ी परेशान होती है कि मैं कल को इनके नाम का व्रत भी रखूं और ये मुझे सुना भी रहे हैं। लेकिन फिर भी वो सुबह सुबह उठती है और सरगी के लिए देखती है कि मेरे पति तो कुछ लाए नहीं, तो वो फिर सो जाती है बिना कुछ खाए। और जब वो सुबह उठती है अपना आठ बजे नौ बजे, तो देखती है कि सब औरतों ने व्रत रखे हैं, तो वो भी अपनी पति की दीर्घ आयु के लिए और हर जन्म ऐसा पति मिले उसके लिए व्रत को रख लेती है, उसके लिए व्रत को रख लेती है और अपने पति का खाना बना देती है। अब पति फिर लाजो से कहता है, कन्हैया लाल तुम फिर मुंह फुलाए बैठी हो, लगता है आज चाटे खाओगी तभी मानोगी। अब लाजो को गुस्सा आ जाता है। लाजो कहती है अपने मन ही मन ये सोचती है कि भैया मैं तो इसके लिए व्रत रख रही हूं और ये मुझे आज भी डांट रहा है, आज भी मारने की बात कर रहा है। तो लाजो ने वैसे भी सरगी नहीं खाई होती, तो भूख से बड़ी बेचैन होती है, तो दो तीन बजे वो बहुत रोती है, बहुत रोती है, सोचती है क्या करूं। अपने मन में बैठे बैठे विचार बनाती है कि भैया अगर आज मैंने व्रत रखा हुआ है, अगले जन्म में भी मुझे यही पति मिलेगा, ये जन्म तो मेरा नरक हो गया, अगला जन्म भी मेरा नरक हो जाएगा, ये जन्म तो नरक हो गया, और अगर मैं ये व्रत रख रही हूं karva chauth का, तो अगला जन्म भी मेरा नरक हो जाएगा, क्योंकि अगले जन्म में भी मुझे ये ऐसा ही पति मिलेगा, तो मैं ऐसा व्रत रखी क्यों रही हूं। अब वो सोचती है कि अगर उसने व्रत पूरा कर लिया तो अगले जन्म में यही पति मिलेगा, उसे डर सताने लगता है। और इस डर की वजह से वो क्या करती है, तीन बजे चार बजे क्या करती है, जो पति की जो सूखी रोटी रखी हुई थी सुबह की, उस रोटी को खा लेती है और पानी पीकर अपना व्रत तोड़ देती है और व्रत को तोड़कर सो जाती है। अब शाम को पति देव आते हैं आठ बजे घर पे, दरवाजा पीटते हैं तो लाजो उठकर खोलती है दरवाजा। पति को गुस्सा आ जाता है कि पहले से दरवाजा क्यों नहीं खोल रखा। पति दो तीन लगा देता है, कहता है तुम बिना मार खाए नहीं मानोगी। अब लाजो का भी पारा पूरा हाई हो जाता है, कहती है मार लो, आज ही मार लो जितना मारना है, चाहे जान से मार डालो, मैंने तो तुम्हारे नाम का व्रत रखा नहीं और जो रखा था वो मैंने तोड़ दिया। इसी जन्म में मार सकते हो, अगले जन्म में मुझे आप नहीं मार सकते, मुझे नहीं चाहिए अगले जन्म में तुम्हारा जैसे पति। अब वो जो कन्हैया लाल होता है, जैसे ही वो उसे पैर से मारने जा रहा होता है, एकदम से रुक जाता है, एकदम से स्तंभ हो जाता है कि ये मैंने क्या कर दिया, मैं तो जिसे कुत्ता समझ रहा था वो तो एकदम शेर निकला। और वो बहुत भयभीत हो जाता है और वो आराम से खाट पर जाकर बैठ जाता है और थोड़ी देर बाद बाहर चला जाता है। अब लाजो को लगता है कि चलो जो भी हुआ ठीक है, पति के लिए खाना तो बनाना ही है, तो वो पति के लिए खाना बनाने में लग जाती है, ठीक है। लेकिन वहां पर अब कनन-, कन्हैया लाल को सबक मिल चुका होता है। कन्हैया लाल बड़ा अपने आप में लज्जा महसूस करता हुआ आता है लाजो के पास, खुद ही खाना अपना लेता है, खुद ही हाथ धोता है और खाना खाता है और दो रोटी खाकर उठ जाता है। फिर लाजो से कहता है कि तुम भी खा लो। अब जब लाजो खाना खाने बैठती है तो देखती है कि जो सब्जी है उसमें नमक मिर्च ज्यादा हो गया और अब की बार तो मेरे पति कन्हैया लाल ने मुझे डांटा ही नहीं। और वो बड़ी अचंभित होती है कि मेरे पति में अचानक क्या हुआ कि उन्होंने डांटा नहीं। अब जो वो पति होता है वो सही रास्ते पर आ जाता है। सही रास्ता क्या कि भाई वो अपने पति को प्यार करने लगता है, उसकी बातों को मानने लगता है। इससे लाजो भी बड़ी खुश होती है। अब जब लाजो खुश होती है, समय बीतता जाता है, अब इनका जीवन सुख में हो जाता है। जैसे ही एक साल बीतता है फिर दोबारा से karva chauth का पर्व आता है। अब एक दिन पहले ही कन्हैया लाल पूछता है लाजो से, आज बताओ तुम्हारे लिए क्या-क्या लेकर आना है, मैं तुम्हारे लिए ले आऊंगा, लेकिन व्रत मत रखना क्योंकि तुम्हें दिक्कत होती है, टेंशन होती है, तुम्हें कमजोरी आती है, व्रत मत रखना। लाजो कहती है क्यों ना रखूं व्रत, मैं तो तुम्हें हर जन्म में पाना चाहती हूँ। तो लाजो कहती है हम तो व्रत रखेंगे। और वो जो रात को सेवैयां लेके आता है, सुबह लाजो वो सरगी में खा लेती है। अब लाजो सरगी में खा लेती है, कन्हैया लाल को नहीं पता। सुबह 9 बजे जब कन्हैया लाल का खाना बनाया जाता है, कन्हैया लाल का खाना बनाया जाता है, तो कन्हैया लाल कहता है तुम्हारा खाना कहाँ है, तुम्हारा खाना कहाँ है, अभी, अभी तो हमेशा हम साथ साथ खाते थे। वो कहती है तुम्हें नहीं पता, आज मेरा karva chauth का व्रत है, हम तो karva chauth का व्रत रखेंगे तुम्हें हर जन्म में पाने के लिए। एक साल के अंदर इतना बदलाव हो चुका है लाजो और कन्हैया लाल में। तो कन्हैया लाल भी अपने खाने पे से खड़ा हो जाता है, कहता है कि अगर तुम मुझे हर जन्म में पाना चाहती हो तो मैं भी तुम्हें हर जन्म में पाना चाहता हूं, तो आज हमारा भी व्रत है, हम भी नहीं खाएंगे। लाजो कहती है तुमने तो सरगी भी नहीं खाई।
और तुम कैसे व्रत रखोगे? धत, ये आदमी थोड़ी व्रत रखते हैं। लेकिन कन्हैया लाल नहीं मानता और उठकर अपने ऑफिस चला जाता है। लेकिन मन ही मन लाजो मुस्कुराती है। क्यों मुस्कुराती है? क्योंकि उसे अच्छा लगता है कि उसके पति ने भी उसके लिए व्रत रखा। ये कहानी है यशपाल जी की लिखी हुई, मैंने लगभग पंद्रह साल पहले पढ़ी थी। इस कहानी से मुझे अच्छी लगी तो मुझे लगा कि आज मैं अपने YouTube चैनल के माध्यम से आपको बताऊं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि आपको ये कहानी कैसी लगी, क्योंकि मैंने पूरी कहानी नहीं बताई, समय ज़्यादा लग जाता, मैंने तो इसे शॉर्ट में आपको बताया है। तो मुझे कहानी अगर अच्छी लगी है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना और कमेंट कर कर बताना। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you.